जय हिंद प्यारे साथियों, इस वीडियो में बात करने वाले हैं CRPF constable technical and tradesman की भर्ती के बारे में। और इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाला हूं आपकी आंसर की के बारे में, क्योंकि एग्जामिनेशन हो जाने के बाद हर किसी अभ्यर्थी का सिर्फ एक ही सवाल है कि इसकी आंसर की कब तक जारी होगी, जिससे कि हमें ये क्लियर हो पाए कि हमारे एग्जैक्ट कितने नंबर बन रहे हैं और कितने नंबर हमारे एग्जाम में आ सकते हैं, जिससे कि हम आगे की तैयारी की शुरुआत कर सकें। तो पूरी जानकारी इस वीडियो में आप सभी को एकदम ऑथेंटिक और रियल मिलने वाली है, तो वीडियो को आप लास्ट तक ध्यान से जरूर देखें और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर प्रेस कर लें ताकि फ्यूचर में आने वाली हर एक अपडेट का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलता रहे। आगे बढ़ते हैं और आप सभी को पूरी जानकारी देते हैं। तो देखिए, सबसे पहली बात अगर मैं यहाँ पे करूं तो आप सभी को पता है कि आप सभी जानते हैं कि इससे पहले जो सीआरपीएफ का एग्जामिनेशन हुआ था एचसीएम वाला, उसकी आंसर की भी बहुत ही टाइम से जारी हो गई थी। साथ ही में अगर आप बात करेंगे बीएसएफ का, अभी जो आपका एग्जामिनेशन हुआ है हेड कांस्टेबल का, इसकी भी आंसर की टाइम से हो गई थी। और इन सभी का एग्जामिनेशन एक ही कंपनी ने करवाया है, सेम कंपनी टीसीएस कंपनी ने इनका एग्जामिनेशन करवाया है। यानी कि सभी एग्जामिनेशन की बात करें तो बिल्कुल ऑन टाइम आपकी आंसर की आ रही है। अब आप एग्जैक्ट अगर डेट की बात करें कि कौन सी डेट को आएगी तो वो भी मैं आपको क्लियर कर दूंगा और आपको खुद से कंफर्मेशन हो जाएगा कि जो जानकारी मैं आपको दे रहा हूं वो कितनी सही है। यानी कि अगर हम इस डेट के अकॉर्डिंग चलें तो लगभग सात दिन के अंदर अंदर आपकी जो आंसर की है वो रिलीज यहाँ पे हो सकती है, लेकिन हम हो सकती पे है ना जाके आपको ऑफिशियल यहाँ पे बता देते हैं। तो ये CRPF constable technical and tradesman वाली जो भर्ती है उसका एडमिट कार्ड है और जब आप एडमिट कार्ड के तीसरे पेज पे जाओगे तो आपको पॉइंट नंबर नाइन देखने के लिए मिलेगा। पॉइंट नंबर नाइन को थोड़ा सा मैं जूम कर देता हूं ताकि आपको और भी चीजें यहाँ पे क्लियर हो जाएं और स्पष्ट तरीके से दिखाई दें। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे देखने के लिए मिलेगा महत्वपूर्ण उम्मीदवार अपने पंजीकृत क्रेडेंशियल के साथ ऑनलाइन पोर्टल में लॉगिन करके सभी पदों के लिए परीक्षाओं के संचालन के तीन से चार दिन बाद अपने व्यक्तिगत उत्तर, ऑनलाइन प्रतिक्रिया, स्वयं के जवाब और कुंजी देख सकते हैं। किसी भी प्रश्न और प्रश्नों के संबंध में प्रश्न आपत्ति के मामले में केवल तीन दिन के भीतर पोर्टल में ऑनलाइन प्रतिक्रिया लिंक के माध्यम से जमा करा सकते हैं। प्राप्त आक्षेपों को अंतिम रूप देने के लिए विशेष विशेषज्ञों द्वारा फिर से जांच की जाएगी। किसी भी परिस्थिति में संचार चैनल के किसी भी अन्य माध्यम से प्राप्त प्रश्नों या कुंजियों के संबंध में प्रतिक्रिया, आक्षेप या प्रश्न पर विचार नहीं किया जाएगा। यानी कि आप यहाँ पे क्लियर देख सकते हैं, क्लियर ये सीआरपीएफ की तरफ से जब आपका एडमिट कार्ड जारी किया गया है तो एडमिट कार्ड में पॉइंट नंबर नाइन पे ये सारी चीजें क्लियर की गई हैं कि जब आपकी जो सभी परीक्षाएं हैं, परीक्षाओं के संचालन के तीन से चार दिन बाद।
यानी कि हम माने तो बारह के बाद अगर आप यहाँ देखो तो तीन से चार दिन, यानी कि पंद्रह सोलह, ठीक है, पंद्रह सोलह तारीख आप मान सकते हैं। मैक्सिमम आप ये मानिए कि सत्रह जुलाई तक आपका जो आंसर की होगी, आंसर की रिलीज हो जाएगी इसके अकॉर्डिंग। साथ ही मैं आप सभी को बता दें कि ये जो लिंक रहेगी वो तीन दिन तक एक्टिव रहेगी। तीन दिन के ही अंदर जो आपको रिप्रेजेंटेशन वगैरह देनी है, आपको किसी पे भी ऑब्जेक्शन लगाना है, वो आप ऑब्जेक्शन लगा सकते हैं। इसके लिए तीन दिन का समय आप सभी को दिया जाएगा। यहाँ पे क्लियर आप सभी को ये बोला गया है कि ये जो लिंक रहेगी वो तीन दिन के अंदर, आप केवल तीन दिनों के भीतर, तो यहाँ पे क्लियर ये सारी चीजें मेंशन कर दी गई हैं। अगर इंग्लिश वाले बच्चे हैं तो इंग्लिश वाले देख सकते हैं। Candidate can view individual answer online response on answer and answer key after three and four days of conduct of examination for all of the post. तो यहाँ पे क्लियर आप सभी को बोल दिया गया है कि आप लॉगिन करके अपनी आंसर की एग्जामिनेशन के तीन चार दिन बाद चेक कर पाएंगे। ये कोई ऐसा नहीं है, इसका कहने का मतलब ये नहीं है कि एक जैसे कि आपका फर्स्ट जुलाई को एग्जामिनेशन हो गया और आप सोचें कि फर्स्ट जुलाई को मेरा एग्जामिनेशन तो हो गया, उसके तीन चार दिन बाद मैं अपनी आंसर की चेक कर लेता हूं, यानी चार पांच तारीख में आ जाएगी, ऐसा नहीं बोला गया। यहाँ पे बोला गया है कि सभी शिफ्ट यानी सभी जो भी एग्जामिनेशन होने हैं, जब एग्जामिनेशन पूरी तरह से समाप्त हो जाएगा उसके तीन से चार दिन बाद, यानी कि आप ये मान के चलिए मैक्सिमम डेडलाइन की अगर हम बात करें तो सत्रह जुलाई तक आपकी आंसर की ऑफिशियली रिलीज हो जाएगी। और जैसे ही आपकी आंसर की रिलीज होगी आप सभी को इसके बारे में अपडेट दे दी जाएगी। पूरी जानकारी आप सभी को बता दी जाएगी कि कैसे आपको ऑब्जेक्शन रेज करना है, कहां से अपनी आंसर की चेक करनी है। तो आप कनेक्टेड जरूर रहिएगा, साथ ही में हमारे Telegram Channel से जुड़ जाना ताकि आप सभी को सभी अपडेट मिलती रहे। साथ ही में एक जरूरी जानकारी और देना चाहूंगा, यहाँ पे जो भी बच्चे SSC GD कांस्टेबल दो हजार तेईस चौबीस की जो न्यू वैकेंसी आने वाली है उसकी जो भी बच्चे तैयारी कर रहे हैं तो उन सभी के लिए अनअकैडमी पे आप सभी के लिए बेस्ट यहाँ पे एक बैच लॉन्च किया गया है, वॉरियर बैच यहाँ पे आप सभी के लिए लाया गया है SSC GD दो हजार तेईस चौबीस की न्यू वैकेंसी के लिए। तो अगर आपको एग्जामिनेशन इस बार क्रैक करना है तो आपको पहले से ही तैयारी करनी पड़ेगी, इसलिए हमने ये पहले से ही आप सभी के लिए बैच स्टार्ट कर दिया है, जिसमें जनरल नॉलेज, जनरल स्टडीज की क्लास मेरे द्वारा ली जाएगी, बाकी के और भी एजुकेटर आप सभी के सब्जेक्ट वाइज आपकी क्लास करवाने वाले हैं। तो आप सभी इसके लिए एनरोल कर सकते हैं, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। साथ ही में Discount Code आप सभी यूज कर ले AVA10 ताकि आप सभी को वहां पर डिस्काउंट मिल पाए। तो one of the best option आप सभी के लिए रहेगा, क्योंकि आप सभी को बता दें कि दो हज़ार तेईस चौबीस में बम्पर वैकेंसी SSC GD कांस्टेबल में आने वाली है। अभी से अपनी तैयारी में जुट जाओ, आप सभी के पास one of the best option है। तो आप सभी अगर पहले से ही तैयारी करोगे तो बाकी के कैंडिडेट से एक स्टेप आगे रहोगे, तभी जाके सिलेक्शन हो पाएगा, क्योंकि कंपटीशन कितना ज्यादा है ये आप सभी अच्छी तरह जानते हैं। उम्मीद करता हूं कि आंसर की के बारे में सारी चीजें आप सभी को क्लियर हो गई होंगी। तो सोलह सत्रह जुलाई तक डेफिनेटली आपकी आंसर की रिलीज हो जाएगी, ये क्लियर आपके एडमिट कार्ड में भी मेंशन किया हुआ है। तो जानकारी अगर पसंद आई हो तो प्लीज वीडियो को लाइक शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर प्रेस कर लें ताकि फ्यूचर में आने वाली हर एक अपडेट का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलता रहे। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, फिलहाल के लिए बस इतना ही। So thank you for watching. जय हिंद, जय भारत।